हाय दोस्तों, आप सबका हमारे चैनल TAXINFO में स्वागत है। दोस्तों, इनकम टैक्स एक विशाल समुद्र की तरह है और जब TRUST की बात आती है तो किस तरह से बुक्स ऑफ अकाउंट MAINTAIN करना है ये भी बहुत एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। तो फर्स्ट अप्रैल 2023 से कई चेंजेस है जिसको हमको फॉलो करना है। और जब TRUST की बुक्स ऑफ अकाउंट MAINTAIN करने की बात आती है तो उसमें कई बारीकियां है हमको जो समझनी है। बुक्स ऑफ अकाउंट MAINTAIN किस तरह से करना होता है, अदर DOCUMENTS क्या इसके अंदर है जो इन्होंने रूल 17 ए ए के अंदर प्रिस्क्राइब किए हैं और, और क्या-क्या चीज़ इसके अंदर आती है। और रूल 17 ए ए को आज हम डिटेल में समझेंगे आज की इस वीडियो, चाहे वो कॉर्पस कंट्रीब्यूशन के रिलेटेड कुछ, अ, डॉक्यूमेंटेशन की बात हो या किसी इसके रिलेटेड और भी जो लोन्स वगैरह होते हैं, लोन्स लिए जाते हैं, दिए जाते हैं, रिपेमेंट ऑफ लोन है और जो प्रॉपर्टीज़ होती है उसके रिकॉर्ड्स कैसे MAINTAIN करने हैं और स्पेसिफाइड पर्सन के लिए क्या ज़रूरी चीज़ें हैं, आज हम इस वीडियो में पूरा समझेंगे दोस्तों। तो वीडियो के एंड तक बने रहे और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आओ दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम सेक्शन 12 क्लॉज बी से स्टार्ट करते हैं। क्या कहता है कि in case where the total income before giving effect section 11 and section 12 exceeds basic exemption limit, the trust must, यानी जिस TRUST का सेक्शन 11 और 12 के एग्जम्पशन इफेक्ट लेने से पहले अगर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट जो इनकम टैक्स एक्ट ने प्रोवाइड की है वो अगर एक्सीड्स हो जाती है तो उन्हें MAINTAIN books of account and other documents, ये अदर DOCUMENTS क्या है उन्होंने रूल 17 ए ए में बताया है और बता जा रहा है एंड, ये याद रखिए इधर एंड है, the accounts of the trust are audited and audit report in form 10B should be filed within prescribed time limit. यानी ये कह रहे हैं कि बुक्स ऑफ अकाउंट MAINTAIN करना है, अदर DOCUMENTS भी MAINTAIN करना है जो कि रूल 17 ए में इन्होंने प्रिस्क्राइब किया है, और उसी के साथ साथ में उस TRUST को ऑडिट करना भी ज़रूरी है। और ऑडिट रिपोर्ट का जो एक फॉर्म आता है जो हम भरते होंगे अपने, अ, TRUST की जब रिटर्न्स फाइल होते हैं उसके अंदर फॉर्म टेन बी भी भरा जाता है, तो फॉर्म टेन बी जो टाइम लिमिट बताएगी उसके पहले भरना भी उनके लिए ज़रूरी है।
अब आगे कहते हैं कि the amendment has casted an additional responsibilities on the trust and the accountant to ensure that prescribed books and documents are maintained as per prescribed in rule 17AA. अब ये बता रहे हैं कि अमेंडमेंट आने के बाद कुछ एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी TRUST पर आ गई है, जो कि अमेंडमेंट के पहले इस कदर प्रिस्क्राइब्ड नहीं था। Rule 17AA has been notified by CBDT on 10th August 2022. 10 अगस्त 2022 को CBDT ने इसको नोटिफाई किया है। और रूल 17AA क्या कहता है वो समझते हैं कि books of account and other documents records may be kept in written form और इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म और इन डिजिटल फॉर्म। आप रिटन फॉर्म में भी कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भी रिकॉर्ड MAINTAIN कर सकते हैं या डिजिटल फॉर्म में भी MAINTAIN कर सकते हैं। They shall be kept and maintain for period of 10 years. ये बता रहे यहाँ पर 10 years from the end of relevant assessment year. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसा कि हम सुनते हैं कि 6 ईयर तक बुक्स ऑफ अकाउंट MAINTAIN करने हैं, लेकिन याद रखिए TRUST के लिए हमको यहाँ पर लिमिट बताई जा रही है 10 इयर्स की, यानी end of relevant assessment year. ये 10 ईयर को हम 11 साल भी कह सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये फाइनेंशियल ईयर हमारा 15-16 है, जिसका असेसमेंट ईयर हो जाता है 16-17। तो ये कह रहे हैं कि एंड ऑफ रेलेवेंट असेसमेंट, ये मार्च 17 के एंड से 10 इयर्स तक आपको बुक्स ऑफ अकाउंट MAINTAIN करने हैं। तो दोस्तों अगर फाइनेंशियल ईयर हम पकड़ते हैं तो ये फाइनेंशियल ईयर के जो एंड असेसमेंट ईयर आता है उसके बाद से 10 ईयर है, यानी ये एक साल ये हो गया प्लस ये 10 ईयर्स हो गया। यूँ देखा जाए लॉ के लैंग्वेज को अगर नहीं पकड़े, फाइनेंशियल ईयर पकड़े, तो हमको 11 साल ऑलमोस्ट ये हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट MAINTAIN करने हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। कईयों के, अ, दिमाग में ये बात होगी कि भाई 6 ईयर ही होता है, ये 6 ईयर इनके लिए एप्लीकेबल नहीं है, ये 10 ईयर्स तक इनको जमा करना है। Books of account to be kept and maintain. और बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या-क्या MAINTAIN करना है? कैश बुक है, लेजर है, जर्नल है, कॉपी ऑफ बिल से, रिसीट से इश्यूड बाय द एसएससी, जो कि सीरियल नंबर हो बराबर, या तो मशीन के इससे नंबर हो वो भी चल जाएगा। Original bills issued to person, हम किसी पर्सन को बिल इश्यू करते हैं वो होगा। And receipt in respect of, और अगर जो पेमेंट रिसीट हो रहा है तो उसके लिए रिसीट भी हमको देना है। इसके अलावा any other books that may be required to be maintain in order to give true and fair view. और ये ट्रू एंड फेयर व्यू तो बहुत ही बड़ा एस्पेक्ट है, स्कोप है इसके अंदर, तो इसमें तो कई चीज़ें और आ जाएगी। तो ये चीज़ें हमको MAINTAIN करनी। Above record documents is also required to be maintained for business undertaking referred to in subsection 4 or business carried by such trust institution referred in section 10 23C and 12A. अब अदर DOCUMENTS में क्या क्या आता है? Records of all the projects and institution run by the person containing details of their name, address and objectives. ये पूरे प्रोजेक्ट्स वगैरह के भी जो इंस्टीट्यूशन रन करती है वो सब चीज़ें भी इनको MAINTAIN करके रखनी है। रिकॉर्ड ऑफ इनकम, इनकम का जो रिकॉर्ड है वो रखना है, चाहे वो वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन हो जिसके अंदर name of donor, address, permanent account number if available and Aadhaar number if available. यहाँ पॉइंट जो समझने की है कि यहाँ पैन के आगे इफ अवेलेबल लिखा हुआ है, आधार के आगे इफ अवेलेबल लिखा हुआ है, और कई बार ये डिपार्टमेंट मांगता ही है पैन नंबर, आधार नंबर, लेकिन इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर हम देखने की पार्ट ये है कि name of the donor and address. ये इसलिए है कि अगर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को कल उस डोनर से वेरीफाई करना है कि रियल में ये डोनेशन उसने दी है, ये डोनेशन का उसका पार्ट है या नहीं, तो उसका नाम एड्रेस के साथ वो वेरीफाई करे, कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट कर सके। यहाँ परमानेंट अकाउंट नंबर, पैन और आधार अवेलेबल करके बताया है। यहाँ इतना मैंडेटरी पैन नंबर नहीं है जितना कि डोनर का नाम और एड्रेस है। उसके आगे देखेंगे कि income from property along with list of such property, जो प्रॉपर्टीज का इनकम क्या है वो हो और उसकी लिस्ट ऑफ प्रॉपर्टी भी MAINTAIN की हो। आगे देखेंगे रिकॉर्ड ऑफ एप्लीकेशन, ये इनकम का पार्ट जहां पर है वहां एप्लीकेशन ऑफ इनकम जो है वो भी बराबर MAINTAIN करना है। अगर वो इंडिया में है, containing detail of amount of application, name, address of the person to whom any credit और payment is made and the object for which such application is made, amount credited और paid to any fund और इंस्टीट्यूशन और TRUST containing detail of their name, address, permanent account number and the object for which such credit और payment is made. यहाँ एक पॉइंट नोट करने की है, जैसे कि यहाँ हमको बताया जा रहा है पर्सन का जब डिटेल है तो वहाँ पर अगर पैन नंबर है तो इफ एनी बताया जा रहा है, आधार नंबर की इफ एनी बता रहा है, लेकिन यहाँ जब इंस्टीट्यूशन की बात आ रही है, TRUST की बात आ रही है, तो वहाँ नाम, एड्रेस और पैन नंबर भी बताया कि TRUST है तो उसका पैन नंबर तो होना ज़रूरी है, उसके बाद TRUST ही कैसी होगी वो, तो यहाँ पैन नंबर भी ज़रूरी है। आगे देखेंगे application of income outside India containing detail of amount of application, name, address of the person to whom any credit or payment is made and the object for which such application is made. यानी पूरी डिटेल में होना चाहिए कि किस लिए दिया जा रहा है, किसे दिया जा रहा है, ऑब्जेक्ट क्या है। उसके आगे बताया जा रहा है कि deem application of income referred in clause 2 of explanation 1 of section 11 subsection 1 of the act containing details of the reason for availing such deemed application. Deemed application होता है उसके लिए भी आपको पूरी डिटेल उसकी रखनी है। इनकम एक्यूमुलेटेड और set apart as per the provision of the explanation 3 to the third proviso to section 10 23C और सेक्शन 11 2, जैसे एजुकेशनल हॉस्पिटल्स की जो इंस्टीट्यूशन जो 10 23 सी में होती है या वो दूसरी कोई TRUST है 11 सबसेक्शन 2 जो एक्ट का अप्लाई होता है, which has not been applied और deemed to be applied containing details of the purpose for which such income has been accumulated. Accumulation हुआ है तो उसकी भी सब डिटेल्स इनके पास होनी ज़रूरी है। Money invested और deposited in the forms and the mode specified in section 11 subsection 5 and modes other than section 11 subsection 5 of the act. जैसे एफडीज वगैरह का जो पार्ट है सेक्शन, अ, 11 के अंदर जो वो इन्वेस्टमेंट के लिए बताया, डिपॉजिट के लिए बताया जाता है, तो उसके लिए भी जो उनकी रिकॉर्ड्स MAINTAIN करने हैं, अगर इन्वेस्टमेंट हो रहा है तो उसको भी MAINTAIN करना ज़रूरी है। Detail of accumulation is utilization etcetera, accumulation कैसा हुआ है, इसका यूटिलाइजेशन किस तरह, इसकी डिटेल्स भी रखनी है। आगे बताया जा रहा है कि record of voluntary contribution made with a specific direction that they shall form part of the corpus. जो स्पेसिफिक डायरेक्शन के लिए डोनेशंस आते हैं जो कॉर्पस का पार्ट बनते हैं, in respect of the contribution received during the previous year containing detail of name of donor, address, PAN if available. तो पहले मैंने बताया कि पैन के लिए और आधार के लिए अवेलेबल बताया जा रहा है, इवन डिपार्टमेंट वो भी कहीं मांगा जाता है। अब ये कॉर्पस है तो इसमें तो और ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। इसका नाम और एड्रेस, कोई भी हम TRUST ये नहीं कह सकती है कि हमारे पास नाम और एड्रेस नहीं है, हमने डोनेशन ले लिया तो नाम एड्रेस नहीं है तो तो अनोनिमस हो गया।
अगर ऑफिसर ने उसे इस बेस पर अनोमिनस डोनेशन डिक्लेयर कर दिया, अगर उसके हिसाब से टैक्स अप्लाई कर दिया तो बताओ क्या होगा। इस तरह से कहना कि डोनर्स का नाम और एड्रेस नहीं है तो ये कोई भी नहीं मानेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। Application out of such voluntary contribution referred to in item first containing detail of amount of application, name, address of the person to whom any credit or payment is made and the object for which such application is made. आप ले रहे हो तब भी आपको नाम, नेम, एड्रेस सब चाहिए, और जब खर्च भी कर रहे हो आप, कहीं पेमेंट भी कर रहे हो तो वहाँ भी आपको एप्लीकेशन ऑफ इनकम के लिए भी ये सब चीज़ें ज़रूरी है। अमाउंट क्रेडिटेड और paid toward corpus to any other trust, किसी और TRUST को हम दे रहे हैं, containing detail of the name, address, PAN and object for which such credit और पेमेंट इज मेड। जैसे देखो इंडिविजुअल के टाइम हम देख रहे थे कि पैन और आधार के लिए इफ एप्लीकेबल है, लेकिन TRUST में यहाँ भी वही बताया जा रहा है कि पैन नंबर जो है मैंडेटरी है। तो यहाँ भी, आ, जो TRUST के लिए भी हम अगर पेमेंट किसी को कर रहे हैं, आ, तो उस वक्त भी हमें नाम, एड्रेस, पैन और उसका ऑब्जेक्ट ये हमारे पास होने चाहिए। मनी इन्वेस्टेड और deposited in the forms और mode specified in section 11 subsection 5 and modes other than section 11 subsection 5 of the act. ये है, ये सेम चीज रिपीट हो जा रही है। अमाउंट क्रेडिटेड और paid toward corpus to any fund और इंस्टीट्यूशन और TRUST और यूनिवर्सिटी और अदर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन और एनी हॉस्पिटल और other medical referred to in sub clause 4 और सब क्लॉज 5 और सब क्लॉज 6 और sub clause 6A of clause 23C of section 10। ये सब हॉस्पिटल्स और एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के लिए है, तो उसके लिए बताया जा रहा है जो उसके अंदर आते हैं 10 सेक्शन 10 क्लॉज 23C के अंदर, और अदर TRUST और इंस्टीट्यूशन रजिस्टर्ड अंडर 12AB, और जो 12AB के अंदर आते हैं उसके लिए भी। Out of such voluntary contribution received during any year preceding the previous year containing the details of their name, address, PAN and the object for which such credit or payment is. Same यहाँ वो चीज़ दोहराई जा रही है नीचे, सेम आप देखोगे तो वही सेक्शन 11 सबसेक्शन 5 मोड्स ऑफ, आ, जो इन्वेस्टमेंट है उसके लिए बताई जा रही है। उसी तरह से ये सेम यहाँ दोबारा ये रिपीट की जा रही है मोड्स ऑफ इन्वेस्टमेंट की।
Amount invested or deposited back to such voluntary contribution which was applied during any preceding previous year and not claimed as application, including uh, details of the form and modes specified in subsection 5 of section 11 in which such voluntary contribution is invested or deposited. ये भी वही रिपीटेशन है। ये सब चीज़ें हमको MEINTAIN करना ज़रूरी है, अनिवार्य है। अब आपका जो लोन्स वगैरह होते हैं, लोन्स के रिकॉर्ड, बोरिंग के रिकॉर्ड्स भी MEINTAIN करने हैं। अगर कोई लोन रिसीट हुआ है, लिया है आपने, मिला है आपको, तो डिटेल्स ऑफ लेंडर जैसे कि नेम, एड्रेस, पैन, आधार, ये ज़रूरी है। For application of loan, loan apply कर रहे तो application out of such loan, तो कहाँ अप्लाई कर रहे उसका नाम, address, to whom the payment is made, ये, आ, इसका रिकॉर्ड होना ज़रूरी है। रिपेमेंट ऑफ सच लोन, इसका रिपेमेंट जब होगा उसकी भी डिटेल्स MEINTAIN करना ज़रूरी है। अब बात आती है प्रॉपर्टीज़ की, कि जो TRUST की प्रॉपर्टीज़ होती है, जो TRUST के प्रॉपर्टीज़ वो होल्ड करके रखते हैं, तो इमूवेबल जो प्रॉपर्टीज़ होती है उसके अंदर देखेंगे तो उसका nature, address of the property, cost of acquisition of the assets, registration document of the assets, ये रखना ज़रूरी है। नेचर क्या है, एड्रेस क्या है प्रॉपर्टी का, उसका कॉस्ट क्या था खरीदते वक्त, रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट उसके होंगे जब रजिस्ट्रेशन करके उसको खरीदा गया होगा तो उसके डॉक्यूमेंट भी संभालना ज़रूरी है। Transfer of such property, the net consideration utilize in acquiring new capital assets. पुराना था उसको बेचा, बीच में जो नेट कंसिडरेशन आया तो नई कौन से कैपिटल असेट्स में आपने उसे डाला, उसकी डिटेल भी रखना ज़रूरी है। Movable properties including details of the nature, cost of acquisition of the assets, यानी मूवेबल प्रॉपर्टीज भी कुछ होगी तो उसका भी जो नेचर और कॉस्ट एक्विजिशन हमको संभालना है, उसकी बिल्स वगैरह जो भी है वो सब चीज़ें हमको संभाल के रखनी है। आगे रिकॉर्ड ऑफ स्पेसिफाइड पर्सन के बारे में बताया जा रहा है, containing details of their name, address, PAN and Aadhaar if available, transaction undertaken by the fund or institution or trust or any university or other educational institution or any hospital or other medical institution with specified person as referred to in subsection 3 of section 13 of the Act, containing detail of date and the amount of such transaction, nature of the transaction and documents to the effect that such transaction is directly or indirectly not for the benefit of such specified person. तो जो स्पेसिफाइड पर्सन की कैटेगरीज में आते हैं, जिसको सेक्शन 30 ने स्पेसिफाई किया है, इसको इलेबोरेट किया है, तो उसकी भी डिटेल्स आपको MEINTAIN करनी ज़रूरी है। तो उन्हें इसकी डिटेल्स भी MEINTAIN करनी है ताकि TRUST के फंड्स का कहीं मिसयूज़ ना हो फाउंडर्स हो, उसके रिलेटिव ट्रस्टी हो, उसके रिलेटिव्स हो, कहीं जाके वो ट्रस्ट के फंड्स का कोई मिसयूज़ ना हो, इसलिए भी ये कई जो DOCUMENTS वगैरह हैं उसको MAINTAIN करना है, स्पेसिफाइड पर्सन का रिकॉर्ड जो रखना है वो भी अनिवार्य है। तो दोस्तों इसके अंदर बहुत एक इम्पोर्टेंट पार्ट मुझे जो लगा, एक तो ये है कि जो 10 इयर्स के लिए हमको जो MAINTAIN करना है वो बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। हम सोचेंगे कि 5 साल हो गए, 6 साल हो गए, हमारा काम ख़त्म हो गया, ऐसा नहीं है। आपको 10 इयर्स के लिए ये DOCUMENTS रखने हैं, ये समझना है। इसके end of relevant assessment year के बाद 10 साल तक हमें इसको MAINTAIN करना है। और जो और दूसरा ये कि हमको जो डोनर्स के नेम एड्रेस को पूरी डिटेल में, रूम नंबर, एरिया, उसके, अ, पिन कोड है ना, इस तरह से पूरा डिटेल के साथ मेंशन करना है, ताकि आगे स्क्रूटिनी में कभी डिफ़िकल्टी नहीं आए कि किसी वक्त में भी कोई नोटिस आ जाए और हमसे डिमांड किया जाए, है ना, तो उस वक्त हमारे पास ये सब डिटेल होनी ज़रूरी है। हमारे पास हो सकते थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स या लैक्स में हमारे पास डोनेशंस आते हो, नंबर्स की बात कर रहा हूँ मैं, और उस वक्त ये सब, अ, बनाना, ये सब रिकॉर्ड MAINTAIN करना और प्रोड्यूस करना एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है। तो इसके लिए इस पर ख़ास ध्यान देने की आवश्यकता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज का हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो चैनल को लाइक करें और नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलेंगे दोस्तों एक नई वीडियो के साथ। Till then bye, take care.